हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कॉल पुट कैसे करते हैं trading view से। थोड़ा सा डेप्थ में बताऊंगा, पूरी चीज़ों को गौर से समझिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है। जो भी ऑप्शन फ्यूचर में काम करते हैं उनका बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन होता है। तो मैं कोशिश करूंगा सारी चीज़ें यहाँ क्लियर करने की और आपको एक लाइव डेमो भी दिखाऊंगा। मार्केट बंद होने का टाइम हो रहा है, फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारी वेबसाइट है। यहाँ आपको जाना है, लॉगिन करना है, साइन अप कर लेना है, सॉरी साइन अप करना है और उसके बाद लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको अपने नाम पे क्लिक करना है। आपके सामने ये डैशबोर्ड आएगा जो आप देख सकते हो, कुछ इस तरीके से आएगा। एक बार ये आ जाए मैं आपको दिखाता हूँ। ये आ गया, तो आपके सामने ये डैशबोर्ड आएगा। तो सबसे पहले तो आपको अपनी एपीआई कनेक्ट करनी है, जो कि मैंने यहाँ कर रखी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ हम एपीआई के पेज पे गए, जैसे मैंने इस एपीआई क्रेडेंशियल पे क्लिक करा ये पेज ओपन हो गया। तो आपको अपनी एपीआई कनेक्ट करनी है। ऐड करने के लिए पहले आप ऐड करोगे, ज़ेरोधा पे क्लिक करोगे और अपनी एपीआई ऐड कर लोगे। इसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है, मतलब जो भी आप जिस भी ब्रोकर की एपीआई ऐड करना चाहते हो वो कर लोगे। मैं अभी जो डेमो दिखाने वाला हूँ वो दिखाने वाला हूँ आपको ज़ेरोधा पे। ये चीजें कर ली। उसके बाद मेन थिंग है आपका वेबहुक यूआरएल, जो आपको यहाँ पर first second third third number पे आपको वेबहुक यूआरएल दिख जाएगा, इसे कॉपी कर लेना है। ये कॉपी कर लिया, मैं कॉपी कर लेता हूं आपके सामने, ये मैंने भी कॉपी कर लिया। अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको trading view पे आना है। अब काफी लोग कहते हैं कि उन्हें कॉल बाय करनी है, पुट बाय करना है, और इस तरीके से करना है कि जब वो कॉल बाय करे तो उनकी पुट एग्जिट हो जाए, जब वो पुट बाय करे तो उनकी कॉल एग्जिट हो जाए, इस तरीके से। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं क्या करता हूं, अभी के लिए एक इंडिकेटर लगा के दिखा रहा हूं आपको। बाय डिफॉल्ट सेटिंग पे लगा देता हूं। ये, ये मैं गया और इसको मैं रीसेट कर देता हूं जिससे कि मैं आपको दिखा सकूं। मैंने रीसेट कर दिया। उनका कहना कुछ इस तरीके से होता है, मैं दिखाता हूं। जैसे एज एग्जाम्पल उन्होंने यहाँ पर पुट सेल करी, पुट बाय करी, और जैसे ही ये सिग्नल आए, को, कोई भी उनका बाय का सिग्नल आए तो उनकी पुट एग्जिट हो जाए, कॉल बाय हो जाए। इस तरीके से वो करना चाहते हैं कि पुट को क्लोज करना चाहते हैं और कॉल बाय करना चाहते हैं, फिर कॉल को क्लोज करना चाहते हैं, पुट बाय करना चाहते हैं। तो मैं ये चीज है ना आपको इंडिकेटर पे नहीं दिखाऊंगा, टाइम भी कम है और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। इंडिकेटर पे बस आपको अलर्ट्स बनाने और वही कोड डालने। मैं आपको ये चीज दिखाऊंगा हॉरिजॉन्टल लाइन पे। तो इसके लिए मैं क्या करता हूं, मैं इसे बंद करता हूं, मैं दो हॉरिजॉन्टल लाइन डालता हूं, एक एंड दो। अब एक को मैं कर देता हूं, एक का कलर मैं कर देता हूं ग्रीन, एक मिनट, एक का कलर मैं कर देता हूं, एक सेकेंड, ये थोड़ा सा हो नहीं रहा, ये मैं इधर गया और एक का कलर कर दिया मैंने ग्रीन और दूसरे का कलर कर देता हूं मैं रेड, जिससे आपको आइडिया लगे। जो ग्रीन यूज करूंगा वो करूंगा मैं कॉल बाय करने के लिए, पुट एग्जिट करने के लिए, और जो रेड यूज करूंगा मैं वो करूंगा पुट बाय करने के लिए, कॉल एग्जिट करने के लिए। कोई भी मेरा सिग्नल आएगा तो पहले एक ही चीज होगी, अगर मेरे पास पुट बाय होगी then exit होगी, अगर मेरे पास कॉल बाय होगी then exit होगी। तो मैं ज़ेरोधा पे दिखा रहा हूं, आप किसी भी ब्रोकर के साथ कर सकते हो। हम पांच ब्रोकर इंडियन ब्रोकर सपोर्ट करते हैं, zerodha, Fyers, Upstox, Samco और Aliceblue. तो अभी मैं ज़ेरोधा पे चलते हैं। अब आप यहाँ मेरे ऑर्डर पे जाओगे, यहाँ पर आपको कोई ऑर्डर नहीं दिख रहा। आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको जो कॉल बाय करनी है उसका चार्ट खोलना है। मैं खोल लेता हूँ चार्ट। ये मैंने चार्ट खोल लिया और मेरे को इसे कॉपी कर, इसे कॉपी करना है। ये मैंने कॉपी कर लिया। ये इसे सिंबल है जिस कॉल को मैं बाय करना चाहता हूँ उसका सिंबल मैंने कॉपी कर लिया। अब हम यहाँ चलते हैं और यहाँ पर हम सेंटेक्स का पेज खोलेंगे। हम सेंटेक्स जनरेट करेंगे कॉल बाय करने के लिए। हम आ, हम क्या करेंगे, फुल्ली ऑटोमेशन पे जाएंगे। पहले हम ज़ेरोधा पे डबल क्लिक करेंगे। ये ज़ेरोधा का सेंटेक्स पेज खुल गया, आप अपने ब्रोकर का खोलेंगे। उसके बाद हम फुल्ली एल्गो पे क्लिक करेंगे। यहाँ मैं रेगुलर ऑर्डर लगाना चाहता हूँ। ये मैंने सिंबल डाल दिया कि भाई बैंक निफ्टी की इक्कीस हजार की कॉल मैं बाय करना चाहता हूँ। ये एनएफओ के अंदर आता है, क्वांटिटी इसके अंदर ट्वेंटी होती है जो लॉट साइज है। बाय करना चाहता हूँ मार्केट। ये कोड मेरा जनरेट हो गया, बस मुझे इसे कॉपी करना है और मैं आपके सामने इस कोड को यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ। ये यहाँ ले आता हूँ, मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ जिससे आपको दिखा सकूँ। ये कोड पेस्ट कर लिया मैंने, आपको सही से दिखे इसलिए मैं एक इंटर मार देता हूँ इस कोमा के बाद, जिससे डबल लाइन में हो जाए। आप भी मार सकते हो, आपकी मर्जी, नहीं मारना चाहते आपकी मर्जी है। तो अब ये दो कोड बन गए। जैसे मैंने कोमा के बाद इंटर मारा, जो ये आप ब्रैकेट देख रहे हो उसके बाद एक कोमा था, इंटर मारा, दो लाइन हो गई। तो ये मैंने दिखाने के लिए मारा, बाकी आप नहीं भी मारोगे चलेगा। तो इसके अंदर क्या है कि पहला कोड है पोजीशन को एग्जिट करने के लिए, अगर कोई पोजीशन है उसे एग्जिट करे। दूसरा कोड है कॉल को बाय करने के लिए। ये हमारा एक कोड बन गया। इसी तरीके से अब मैं क्या करूंगा, दोबारा से ज़ेरोधा पे जाऊंगा और पुट का पुट का चार्ट खोलूंगा। ये मैंने पुट का चार्ट खोला, ये कॉपी करा सिंबल, दोबारा इधर गया। एंड आप क्या करोगे, आप डबल क्लिक करके दोबारा से जो मैंने रिपीट करा था फुल्ली एल्गो वगैरह वगैरह करोगे, बट मैं यहाँ पर ही चेंज करके मैं ये कोड बना देता हूँ। ये भी मेरा बाय का कोड है, कॉपी करा और उसके बाद मैं इधर गया और इधर जाने के बाद मैं इस कोड को भी डाल देता हूँ। ये आपके सामने डाल दिया। अब फिर से मैं क्या करता हूँ, ब्रैकेट के आगे कोमा एक इंटर मार देता हूँ। ये मारने की जरूरत नहीं, मैं इसलिए मार रहा हूँ कि आपको थोड़ा सा ही लंबी हो जा रही है फाइल, जो लाइन है कोड की वो लंबी हो जा रही है, आपको दिखेगा नहीं, इसलिए मैं मार रहा हूँ। वैसे आपको मारने की जरूरत नहीं। अब हमारे पास ये देखिएगा, यहाँ पर कॉल का कोड है ऊपर वाला, नीचे पुट का कोड है। अब मुझे क्या चाहिए कि जब मेरी कॉल बाय हो तो मेरा पुट एग्जिट हो, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, ये, ये जो सिंबल है इसे कॉपी करूंगा और ऊपर वाले में डाल दूंगा। आपके सामने कंट्रोल we से रिप्लेस कर दिया। अब यहाँ क्या हो गया, जब भी मेरा एक सिग्नल आए, मतलब लॉन्ग का सिग्नल आता है, तो मेरा क्या करे कि पुट को एग्जिट करे। अगर मेरे पास पुट है तो उसे एग्जिट करे और मेरी कॉल बाय कर ले। ये मेरा कोड बन गया। उसी तरीके से अब मैं नीचे करूंगा, इस कोड को उठाऊंगा, कॉल के सिंबल को उठाऊंगा और इधर डाल दूंगा क्लोज पोजीशन के अंदर, रिप्लेस कर देता हूं डिलीट मार के, ये रिप्लेस कर दिया। दूसरा कोड बन गया, जब भी मेरा शॉर्ट का सिग्नल आए तो मेरा पुट कॉल एग्जिट हो और पुट बाय हो, मेरे दोनों कोड बन गए। अब मैं दोनों कोड को कॉपी करूंगा, ये मैंने कॉपी करा, आपके सामने कॉपी कर लेता हूं। ये मैंने कॉपी करा, इधर गया, trading view पे चलते हैं हम, trading view को इधर ले आते हैं। पहले तो मैं कॉल का पुट डालूंगा ग्रीन लाइन में, आपके सामने डाल रहा हूं। ये गया और ये गया और मैंने यहां पर इस कोड को डाला। इधर मैं लिख देता हूं कॉल, जिससे आपको आइडिया लग जाए, एज अ रेफरेंस लिखा है मैंने कॉल। और इधर वेबहुक यूआरएल डालना है, वो बहुत जरूरी है, अगर वो नहीं डालेंगे तो ऑर्डर नहीं लगेगा। तो हम चलते हैं अपने इधर अकाउंट पे और यहाँ से वेबहुक यूआरएल यहाँ तीसरे नंबर पे इसे कॉपी करके लेके आ जाते हैं। कॉपी कर लिया और इधर डाल देते हैं। एक बार जब हम डालते हैं वेबहुक यूआरएल, उसके बाद जितने भी अलर्ट्स बनाएंगे, जो लास्ट टाइम हमने वेबहुक यूआरएल डाला था वही शो होगा, वही ऑटोमेटिक ऐड मिलेगा। तो मैंने ये डाल दिया, अब आप देखोगे मैंने इसके अंदर अलर्ट्स लगा दिया और जो मैंने अलर्ट्स लगाया वो यहाँ पर आपको शो हो रहा है कॉल नाम से। इसको मैंने एज अ रेफरेंस कॉल नाम दिया है। अब ऐसे मैं पुट का कोड लेके आता हूँ। पुट का कोड लाने के लिए मैं इधर गया और ये पुट का कोड उठाया। वीडियो को आपको ये ये वीडियो आपको एक बार में समझ नहीं आएगी, आपको है ना दो तीन बार देखनी पड़ेगी। तो मैं चलता हूं इधर, एक मिनट, एक नोटिफिकेशन आ रही है, इसे बंद कर दूं मैं। आ, चलो कोई नहीं। अब आपको करना क्या है, आपको इसे कॉपी करना है। मैंने कॉपी कर लिया और उसके बाद मैं चलता हूं आपका ज़ेरोधा पे, सॉरी ज़ेरोधा पे कह रहा हूं, trading view पे, और यहां पर मैं इस लाइन पे भी अलर्ट डाल दे रहा हूं। मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, ये मैंने वेबहुक यूआरएल जो लास्ट टाइम डाला था वो बाय डिफॉल्ट शो हो रहा है। इधर मैं लिख देता हूं पुट और इंटर मार दिया। ये कोड मेरा बनके तैयार हो गया और मैंने इंटर मार दिया। और एक बार मैं देख लूं, मैंने कोड पूरा ही कॉपी करा था ना, हाँ कोड पूरा ही कॉपी करा था। अब मेरे दो, मैंने दो अलर्ट्स बना दिए। अगर आप साइड में देखोगे, एक पुट के नाम से बनाया, एक कॉल के नाम से बनाया। अब एक चीज ध्यान में रखिए, ये चीज मैं किसी भी इंडिकेटर में आपको लगा के दिखा सकता था, सुपर ट्रेंड जिसमें भी अलर्ट्स लगते हो, बाय सेल के सिग्नल आते हो, पर मुझे सिग्नल का वेट करना पड़ता, इसलिए मैंने आपको ये चीज इसके अंदर दिखाई है। अब मैं जानबूझ के इसे ट्रिगर कराऊंगा और देखिएगा क्या होता है। ये मेरा ज़ेरोधा का अकाउंट है, आप यहाँ देख सकते हो ऑर्डर बुक में कोई ऑर्डर नहीं है, पोजीशन के अंदर जाएंगे कोई ऑर्डर नहीं है। तो हम क्या करते हैं, हम चलते हैं trading view पे और हम पहले कॉल का ऑर्डर, इसके अंदर क्या कोड डाला था हमने कि पुट एग्जिट हो और कॉल बाय हो। तो हमारे पास तो पुट पहले से बाय है ही नहीं, तो एग्जिट कैसे होगी? तो यहां पर पुट की कमांड जो है वो फॉल्स हो जाएगी और कॉल बाय होगी ओनली। तो मैं आपके सामने बाय करके दिखा रहा हूं। जैसे मैं इस पर ट्रिगर कराऊंगा, एक बार ट्रिगर कराता हूँ, यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, आप ध्यान से देखिएगा ये अलर्ट्स आया। अगर हम इधर जाएंगे यहाँ पर हमारा ऑर्डर लग जाएगा। तो हम पोजीशन पे चलते हैं और हमारा अभी ऑर्डर नहीं लगा है। ये क्यों नहीं लगा, ये लग गया, काफी टाइम लिया ऑर्डर लगने में पर लग गया। तो अगर आप देखोगे तो पोजीशन में हम जाएंगे तो पोजीशन के अंदर मेरी कॉल बाय हो गई और पुट एग्जिट नहीं हुआ, क्योंकि मेरे पास पुट बाय ही नहीं था, इसलिए मेरा पुट एग्जिट नहीं हुआ। तो ये हुआ। अब जैसे ही मेरी कॉल की कमांड ट्रिगर होगी, जो सॉरी पुट की कमांड मेरी ट्रिगर होगा, पुट का अलर्ट मेरा ट्रिगर होगा, तो मेरा ये कॉल एग्जिट हो जाएगा और पुट बाय हो जाएगा। आपको एक बार लाइव दिखा देता हूं मैं। मैं इधर गया और मैंने ये जानबूझ के पुट को ट्रिगर कराया। अब पुट ट्रिगर कराऊंगा तो इस चीज में आप ध्यान रखिएगा, एक बार मैं कोड दिखा देता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाए। यहां देखिए पुट के अंदर मैंने क्या तो डाल रखा है कि कॉल एग्जिट हो, अगर कॉल है तो एग्जिट हो। अभी हमारे पास कॉल है, इसका मतलब एग्जिट होगी। और उसके बाद हमने बोला है कि ये आपका बाय हो, क्या बाय हो, पुट बाय हो, तो पुट ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। तो अभी हम इसे बंद करते हैं और एक मिनट एक चीज देख लूं मैं। हाँ, अब हम चलते हैं इधर trading view पे और मैं इस चीज को ट्रिगर कराता हूं आपके सामने। तो मैं जैसे इसे ट्रिगर कराऊंगा तो आप इधर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया। अगर इधर चलते हैं तो इधर देखिए इनने क्या करा, पहले तो इनने कॉल को सेल करा, ये हमारी कॉल थी, इसको इनने सेल करा आपके सामने और पुट को बाय कर लिया। अगर आप पोजीशन में जाओगे अभी हमारी पुट चल रही है और उस कॉल के अंदर हमें करीबन पांच सौ रुपए का लॉस हुआ है, क्योंकि एक डेमो था, मैंने एक लाइन पे करके दिखाया है। इस तरीके से आप कॉल एंड पुट को बाय सेल कर सकते हो। बस मैंने ये जो चीज दिखाई है आपको है ना हॉरिजॉन्टल लाइन पे दिखाई है। आपको क्या करना है, जब आप काम कर रहे होगे आपको इस चीज को इंडिकेटर पे लगाना। आप हॉरिजॉन्टल लाइन पे चाहते हो हॉरिजॉन्टल लाइन पे लगा सकते हो, इंडिकेटर पे चाहते हो इंडिकेटर पे लगा सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अब क्या होगा, अगर मैं इसे ट्रिगर कराता हूं, अगर मैं दोबारा से कॉल को ट्रिगर कराता हूं, जब भी मेरा कॉल का सिग्नल बनता है तो क्या होगा, पुट एग्जिट हो जाएगा मेरा और कॉल बाय हो जाएगा। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूं, अभी हमारे पास क्या चल रहा है आप देखोगे, ये हमारे पास चल रहा है कॉल पुट बाय चल रहा है। तो मैं आपके सामने ट्रिगर करवाने जा रहा हूं। तो मैं इधर गया और इधर जाके मैंने कॉल को ट्रिगर कराया, दोबारा से ट्रिगर करा रहा हूं आपके सामने, कॉल ट्रिगर कराया, इधर गए तो ये देखिए कॉल को उनने पुट को एग्जिट कर दिया और कॉल बाय कर दिया। इस तरीके से हमारी तीन ट्रेड हो गई। यही चीज आप सुपर ट्रेंड कोई भी इंडिकेटर लगाते हो तो इस तरीके से काम होगा। I hope आप समझ गए होंगे। ये चीजें ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, अगर आप न्यू हो तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा इन चीजों को समझना। अगर आपको trading view पहले से आता है, हल्का सा आपको टेक्निकल नॉलेज है प्रोग्रामिंग वगैरह की, जैसे मैंने आपको कोड वगैरह दिखाया वो तो जनरेट हो गया कि कहाँ क्या प्लेस करना है, तो थोड़ा सा आपको ईजी हो जाएगा। तो thank you for watching this video and bye.